नमस्कार दोस्तों, एनके मोनीटर चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चारक की नीती के आधुनिक रूपांतरड की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ चारक की नीती को पूरी तरह और अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें क्यूंकि अधूरा ग्यान हमेशा गातक होता है दोस्तों चारक की नीती में बताया गया है हम अपने जीवन में अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के लोगों से कोई ना कोई सीख ग्रहर कर सकते हैं क्यूंकि हमारे जीवन में हर दिन हमारा परिचय कई प्रकार के लोगों से होता रहता है जिनमें अच्छे स्वाभाव और बुरे चरित्र के लोग भी होते हैं हम अपनी समझ और बुद्धी मानी से अच्छे लोगों के साथ ही बुरे लोगों से भी कई गुण प्राप्त कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको चारक की नीती के अनुसार इसी के बारे में जराबिस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप वीडियो की भाबनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों आचारे चारे के कहते हैं अच्छाई को ग्रहर करें इस रष्टी में हर जगे अच्छाई और बुराई दोनों ही ब्याप्त हैं जिस परकार बिश और अमरत दोनों के होने पर हमें केबल अमरित को ग्रहर करना चाहिए, उसी परकार अच्छाई और बुराई दोनों के होने पर हमें केबल अच्छाई के गुणों को ही ग्रहर करना चाहिए, क्योंकि अच्छाई के गुणों का सम्मान होता है। आगे बताया गया है मूल लेबान बस्तू का मोल, दोस्तों आचारे चारक के कहते हैं, हमें हमेशा मूल लेबान बस्तू की कदर करनी चाहिए, उनके मोल को समझना चाहिए, चाहें वो किसी गंदगी में ही क्यों ना पड़ी हो, जिस परकार गंदगी में यदि सोना और या अ ने कोई आभुशर या कोई कीम्ती बस्तू पड़ी हुई मिले तो उसे हमें अबश्य उठाना चाहिए उसी परकार किसी भी मूल्यवान बस्तू को हमें ले लेना चाहिए चाहें वो कितनी भी गंदिगी में क्यों ना पड़ी हो दोस्तों आगे बताया गया है उत्तम बिद्या की स्रेष्टता आचारे चारक के कहते हैं कि उत्तम बिद्या सबसे अनमोल होती है इसलिए यदि कोई उच्च बिद्या या ज्ञान किसी ऐसे व्यक्ति से लेना पड़े जो अपने कर्मों से और स्वाभाव से नीच प्रभरत् प्यक्ति का भ्यक्ति यदि उत्तम बिद्या का जानकार है तो उसे हमें अबश्य प्राप्त करना चाहिए। चित, सरबगुर संपन, सूसंसकारी और आविबाहित है तो उसे किसी सुयोग बर को अबश्य बिबाह करना चाहिए। इसमें कभी भी संकोच नहीं करना चाहिए। हमें कमेंट में जरूर बताएं। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रेस कीजिए। ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियो को आप आसानी से देख सके। मैं मिलता हूँ आप से एक ऐसी ही मोटिवेशनल, इंस्पाइरिंग, लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए इस्टै मोटिवेट, इस्टै फियरलेस।